Hello everyone, welcome back to your own channel that is EduGrown. This is Richa Sharma, your social science educator. जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं आपको सोशल साइंस पढ़ाती हूँ, जिसमें कि इस बार मैं class 10th को geography पढ़ाने वाली हूँ। बच्चा पार्टी, आप सभी को पता ही है कि आपको geography में 3 चैप्टर्स आ रहे हैं, चैप्टर नंबर 5, 6 एंड 7। 5 जो है आपका minerals and energy resources है, एंड then आपका आ रहा है, uh, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, और फिर उसके बाद आ रहा है आपका लाइफ लाइन करके वो जो चैप्टर है 7 नंबर का वो। हम जैसे कि सेम हमने Term 1 के अंदर हमारी स्ट्रेटेजी लेके आए थे हम आपके लिए, वैसे ही Term 2 के लिए लेके आए। सिर्फ डिफरेंस इतना, इतना है आपका कि हम आपको One-Shotvideo provide करेंगे, बट उस टाइम पे Term 1 के लिए हमने आपके लिए ऑब्जेक्टिव लेके आए थे, because आपके जो एग्जाम होने थे वो ऑब्जेक्टिव में होने थे। बट इस वाले टर्म के अंदर हम क्या लेके आए, आपके लिए सब्जेक्टिव लेके आए, because इस बार आपको सब्जेक्टिव होने हैं। एंड I hope आपका फर्स्ट टर्म का जो Exam हुआ होगा वो बहुत अच्छा गया होगा और आपको बहुत हेल्प भी मिली होगी इन वीडियोस से, और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस बार भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसके अलावा मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ देना चाहती हूँ। जैसे कि आप लोगों की पहले शिकायत हुआ करती थी कि हम सारा कंटेंट एक ही चैनल पर रख देते हैं, जिसके कारण बच्चों को प्लेलिस्ट सर्च करने में या चैप्टर्स जो भी होते हैं उनके, आ, बोलना चाहिए जो भी उन्हें देखना है जिस भी सब्जेक्ट्स के, उसके रिगार्डिंग में सर्च करने में उन्हें दिक्कत जाती थी। तो हमने उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। हमने क्या किया, अब हमने सेपरेट सेपरेट चैनल बना दिए हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप class 10th के बच्चे हैं, class 10th के स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा, आप EduGrown के class 10th का जो हमारा चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिएगा और वहाँ जाके आपको सिर्फ class 10th के रिगार्डिंग क्या मिलेंगे, आपको सारे वीडियोस मिलेंगे। तो आपको परेशान होने की और सर्च करने की अब ज़्यादा नीड नहीं पड़ेगी। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको सारे कंटेंट, सारा मटेरियल, स्टडी मटेरियल, जो भी सैम्पल पेपर है, क्वेश्चंस पेपर है या 10 इयर्स के जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, हम सब वो आपको प्रोवाइड करेंगे। एज वेल एज आपके जो भी, आ, बोलना चाहिए आपका मटेरियल एंड ऑल है, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, हर चीज़ आपको वहाँ प्रोवाइड की जाएगी। तो बच्चे हम स्टार्ट करते हैं हमारे आज के वीडियो को, जिसके अंदर मैं आपको geography का chapter number, chapter number 5 minerals and energy resources पढ़ाने जा रही हूँ। ये आपका One-Shotvideo है। इस एक वीडियो के अंदर मैं आपको फुल एक्सप्लेनेशन दूंगी and don't worry about it कि ये One-Shotvideo बन रहा है तो मैं कोई भी चीज़ छोड़ूंगी। जो भी आपके एक्सप्लेनेशन एज वेल एज जो भी आपके Exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, मैं हर एक चीज़ को आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और जब भी आप मेरा वीडियो देखें तो वीडियो देखने के बाद आपको क्या करना है, मेरे वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है। So let's start.
सो, जैसे कि आपको पता है हमारा जो चैप्टर का नाम है वो है mineral and energy resources. तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, एज यूजुअल जो हम करते आते थे कि हमें क्या समझने की ज़रूरत है, हमें सबसे पहले आपका जो चैप्टर का नाम है उसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। सो, हम बात करते हैं minerals की। minerals का मतलब क्या होता है आपके, वो हम देखेंगे एंड then हम बात करेंगे एनर्जी की। जैसे कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है कि minerals एंड एनर्जी दोनों क्या है आपके रिसोर्सेज है, ओके। और उसी के बारे में हम क्या करने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं। वन बाय वन करके मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि मिनरल का मीनिंग क्या होता है, कितने टाइप्स के मिनरल है, उन सबको हम डिटेल में पढ़ेंगे एंड then हम फोकस करेंगे आपके एनर्जी पे। अब इसके अलावा मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ बता दूं, जैसे कि आपको पता है बच्चा कि आपको है ना 40 मार्क्स का आपका Exam आना है, जिसके अंदर आपको टेन टेन मार्क्स के सारे सब्जेक्ट्स में डिवाइड कर दिया जाएगा। 10 marks for polity, 10 marks for geography and history and then economics. अब जिसमें कि मैं geography की बात करूं तो आपको पता है geography और हिस्ट्री में से आपका मैप वर्क आता है। और जब मैं geography की बात कर रही हूँ तो geography में जो आपका ये वाला चैप्टर है minerals and energy resources, इसमें से बेटा आपका बहुत सारे, मतलब इसमें से आपको जो है ना बोलना चाहिए सब्जेक्टिव क्वेश्चंस इतने नहीं आते हैं। I am not saying that कि बिल्कुल भी नहीं आते, आते हैं बट कम आते हैं। एक मार्क्स में पूछ लिया जाएगा या 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन आ जाएगा ऐसे। अदरवाइज जो आपके इसमें आते हैं वो आपका क्या पूछा जाता है, आपका स्पेशली इसमें से मैप वर्क पूछा जाता है। बट मैप वर्क करने के लिए आपको पहले याद होना चाहिए कहाँ से कौन से मिनरल, कौन सी माइन आपकी कौन से स्टेट में है, कौन से स्टेट के कौन सी जगह पे है। जब तक आपको वो याद नहीं होंगे तब तक आप ना तो वन वर्ड वाले जो क्वेश्चन आते हैं इसके अंदर वो कर पाएंगे और ना ही आप मैप वर्क कर पाएंगे। इसलिए सबसे पहले आप इसको समझिए, याद करने की कोशिश कीजिए। इसके अंदर एक्सप्लेनेशन पार्ट मैं बोलूंगी कि बहुत ज़्यादा नहीं है, आपको मुझे थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करना है एनर्जी क्या होती है, रिसोर्सेज क्या होते हैं, कितने टाइप के आपके रिसोर्सेज एंड ऑल होते हैं। इसके अलावा आपका जो है इसके अंदर मेन है वो फैक्ट्स है, आपको माइनिंग्स एंड ऑल कहाँ है वो आपको पता होनी चाहिए और उसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चंस में मतलब Exam के अंदर पूछा जाता है। सो स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं minerals की, सो minerals की डेफिनेशन क्या होती है बेटा? Minerals as, as a homogeneous naturally occurring substance with a definable internal structure. यहाँ क्या बोला जा रहा है आपको, जो आपका बोलना चाहिए एक तरह से आ, क्या बोलते हैं आपका जो minerals है, minerals को क्या बोला जा रहा है, होमोजीनियस। होमोजीनियस का मतलब क्या होता है बेटा, जिसके अंदर एक जैसी चीजें हो, राइट। तो minerals को, सो minerals का आपको क्या बोला जा रहा है, होमोजीनियस नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस बोला जा रहा है, ठीक है। ऐसा सब्सटेंस बोला जा रहा है जो नेचुरली मिलता है आपका, जो कि क्या है, डिफाइनेबल है, ठीक है। उसका जो भी इंटरनल स्ट्रक्चर है वो कैसा है आपका, डिफाइनेबल है, ओके। नाउ These are found in varied form in nature, ranging from the hardest, hardest diamond to the softest talc. अब ये जो आपका minerals है ना, वो आपकी बहुत वैरायटी मिलती है नेचर के अंदर, ओके, बहुत फॉर्म के अंदर वो क्या करता है, वेरी करता है। इसकी जो रेंज बताई गई है ना, जो सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट आपका सब्सटेंस बोला जाता है, एक तरह से मिनरल बोला जाता है, वो आपका डायमंड है, वो भी आपका क्या है, एक तरह से मिनरल है। एंड then जो सबसे सॉफ्टेस्ट है जो कि टैल्क है, वो भी आपका क्या है, मिनरल है। तो इतनी बड़ी रेंज इसकी बोली जा रही है। जो अर्थ पे हमारा सबसे हार्डेस्ट हम बोल सकते हैं आपका सब्सटेंस है वो डायमंड है, जो कि एक तरह का मिनरल है, और जो सबसे सॉफ्टेस्ट है वो क्या है आपका, वो भी एक मिनरल है जिसको हम क्या बोलते हैं, टैल्क बोलते हैं। नाउ अब हमने ये तो देख लिया minerals क्या होते हैं आपके। जब हमने ये देख लिया minerals क्या होते हैं, और एज you know that जो minerals है हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना minerals के तो हमारे अपने मतलब एक तरह से बोल सकते हैं हमारा काम ही नहीं चलता, ठीक है। हम हमारे डेली यूज़ में भी हर चीज़ का जो हम यूज़ करते हैं ना, हर चीज़ में आपको minerals मिलेंगे, ओके। अब जब हमने ये देख लिया तो हमें ये देखना है कि ये minerals आते कहाँ थे, कहाँ से हैं आपके, है ना। तो हम क्या देखेंगे, mode of occurrence of minerals, ये minerals का अकरेंस कहाँ से होता है, क्या मोड है इसका। So in this mineral are usually found in ores. Mineral को क्या बोला जा रहा है, मिनरल यूजुअली कहाँ फाउंड हो रहा है बेटा, ओर्स के अंदर हो रहा है, ठीक है। ओर्स क्या होता है आपका, ओर्स जहाँ आपका minerals होते हैं, minerals के साथ आपकी इम्प्योरिटीज भी होती है, ओके। कभी भी आपको कोई भी minerals होता है ना, वो प्योरेस्ट फॉर्म में नहीं मिलता है, वो आपको इम्प्योरिटी के साथ मिलता है। उसके अंदर सैंड और क्या बोलते हैं आपका, जो भी धूल मिट्टी सब कुछ उसके अंदर इंक्लूड रहती है। एंड then उसके बाद जब हम प्रोसेस एंड ऑल करते हैं, उसके बाद इसको हम क्या करते हैं, प्योरेस्ट फॉर्म में लेके आते हैं। वैसे ये आपको 10th में थोड़ा बहुत आपको साइंस के अंदर भी देखने को मिलेगा, ओर्स को कैसे हम है ना प्योरेस्ट फॉर्म में मिनरल को कैसे एक्सट्रैक्ट करके हम प्योर फॉर्म में लेके आते हैं। स्पेशली आपको आईसीएसई का जो सिलेबस है उसके अंदर देखने को मिलेगा, और cbse वाले बच्चों को अगर आप लोग 11th में जाके जाके साइंस लेते हैं तब आप ये पढ़ेंगे केमिस्ट्री के अंदर। अभी आप बस इतना जान लीजिए कि जो minerals है वो यूजुअली कहाँ फाउंड होता है आपका, ओर्स में फाउंड होता है। The accumulation of any mixed mineral with other element is called ore. अब हम ओल्ड ओर की डेफिनेशन की बात करें या ओर का क्या मीनिंग होता है, तो यहाँ क्या बोला जा रहा है, ये एक तरह का एक्यूमुलेशन है। एक्यूमुलेशन का मतलब क्या होता है, इकट्ठा हो जाना, ठीक है। तो ये एक तरह का क्या है, एक्यूमुलेशन है, किसका, किसी भी मिनरल का, किसी भी मिनरल के मिक्सचर का जो क्या है दूसरे एलिमेंट से क्या किया गया है, मिक्स किया गया है, ओके। ये एक्यूमुलेशन है किसी भी मिनरल के मिक्स्ड का जो हमने अदर एलिमेंट से मिलके बनाया है, जिसको हम क्या बोलते हैं, और बोलते हैं। Now Minerally generally occur in this form. अब हम देखेंगे जो minerals हैं जनरली वो किस किस फॉर्म में क्या होते हैं, अकर्स होते हैं। सबसे पहला बोला जा रहा है आपका जो भी आपके minerals एंड ऑल अकर होते हैं बेटा, वो किसके फॉर्म में होते हैं, आपके रॉक के फॉर्म में होते हैं। ओके, और अब हम देखेंगे कौन से रॉक के अंदर आपको कौन सा मिनरल मिलता है। तो जो सबसे पहले बात हो रही है आपकी, बात हो रही है इग्निशियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक की। इसके अंदर आपको मिनरल मिलते हैं जो कहाँ मिलते हैं, क्रैक्स के अंदर, क्रेविक्स के अंदर, फॉल्ट के अंदर एंड जॉइंट के अंदर। ओके, तो जो आपका इग्निशियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक होता है उसके अंदर आपके minerals अकर करते हैं। जो भी क्रैक हो जाता है उसके अंदर, और हम क्रिविक्स की बात करें तो उसका मतलब ही बेटा दरारें या क्रैक ही होता है, फॉल्ट, जॉइंट, इनके अंदर आपको क्या देखने को मिलते हैं, minerals देखने को मिलते हैं। The smaller occurrence are called veins and the larger are called lodes. जो स्मॉलर अकरेंस होता है ना, छोटे छोटे पार्ट्स में होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, वेंस बोलते हैं, और जो लार्जर में होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, लोड्स बोलते हैं। जिसका एग्जाम्पल आपका दिया गया है tin, copper, zinc and lead etcetera. Okay, समझ में आया आपको minerals क्या होता है, कैसे वो अकर्स होते हैं। ओके, नाउ इसके अलावा हमने देख लिया उसके फॉर्म में आपके आते हैं, मतलब कि मेटामॉर्फिक एंड इग्निशियस रॉक जो है उनमें आपको minerals देखने को मिलते हैं। इसके अलावा और कौन-कौन से minerals देखने को मिलते हैं वो भी मैंने आपको एग्जांपल में बता दिया बच्चा। नाउ अब हम सेडिमेंट्री रॉक के अंदर भी आपको क्या होते हैं, नंबर्स ऑफ minerals अकर होते हैं इसके अंदर। ओके, जैसे कि कौन-कौन से, कोल हो गया, आयरन हो गया, जिप्सम हो गया, पोटेश सॉल्ट हो गया, सोडियम सॉल्ट हो गया, एटसेट्रा। तो जो आपका सेडिमेंट्री रॉक होता है उसके अंदर भी नंबर ऑफ minerals अकर होते हैं, कहाँ, बेड्स या फिर लेयर्स के अंदर। जैसे कि आपका example coal, iron, gypsum, potash salt, sodium salt etcetera. अब इसके बाद जो minerals हैं वो आपके कहाँ फाउंड होते हैं, डिकम्पोजिशन ऑफ सरफेस रॉक। जो भी आपका रॉक का सरफेस होता है उसका जो भी डिकम्पोजिशन होता है वहां भी आपको क्या होते हैं, minerals फाउंड होते हैं, minerals आपको मिलते हैं। The removable of soluble consistent leaving a residual mass of weather material containing और इसके अंदर क्या होता है, जो भी आपका वेदर एंड ऑल उसके कारण आपका जो भी चेंजेस एंड ऑल आ रहा है करके, उसके अंदर भी वो आपको क्या देखने को मिलते हैं, आपके वो आपके ओर्स देखने को मिलते हैं। इन शॉर्ट हम बोल सकते हैं आपको minerals देखने को मिलते हैं जो कि आपका बॉक्साइट। ओके, तो minerals आपका और कहाँ फाउंड होता है, डिकम्पोजिशन में। किसका डिकम्पोजिशन, सरफेस रॉक का। और इसके अलावा रिमूवल ऑफ सॉल्यूबल कॉन्स्टिट्यूटेंट। ठीक है, Leaving a residual mass of weather material containing ores. और जो भी आपका वेदर मटेरियल होता है उसका जो भी रेसिडुअल मास बच जाता है वो सब भी क्या करते हैं आपके कंटेन करते हैं और को। उसका एग्जाम्पल आपके सामने बॉक्साइट। देख लिया हमने। अभी तक हमने क्या देखा बेटा, थ्री टाइप्स के देखे आपके। एक तो आपका इग्निशियस और मेटामॉर्फिक रॉक के अंदर आपको देखने को मिला कि आपको वहाँ उसके क्रैक्स जो होते हैं, सिर्विक्स जो होती हैं, फॉल्ट जॉइंट, उसके अंदर आपको minerals अकर होते हैं। इसके अलावा जो सेडिमेंट्री रॉक है उसके अंदर आपके कहाँ अकर होते हैं, जो बेड या फिर लेयर्स होती हैं उसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो भी आपका सरफेस है रॉक का, उसका जो भी डिकम्पोजिशन एंड ऑल होता है उसके अंदर भी आपको क्या देखने को मिलते हैं, minerals देखने को मिलते हैं। नाउ minerals में occur as alluvial dis, uh, deposit in sands of valley flower, floor and the base of hill known as placer deposit. इसके अलावा जो भी आपका है ना बोलना चाहिए एलोवियल डिपॉजिट होता है आपका, वहाँ भी आपको minerals देखने को मिलते हैं। कैसे देखने को मिलते हैं बेटा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि जो भी आपका पूरा पानी एंड ऑल आता है तो वो बहुत सारा आ, क्या बोलते हैं आपका एलोवियल डिपॉजिट करता जाता है करता जाता है, और वहाँ भी आपको क्या देखने को मिलता है, minerals देखने को मिलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्लेसर डिपॉजिट बोलते हैं। जैसे कि इसका एग्जाम्पल की मैं बात करूं, आपका गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनियम एटसेट्रा, ये इसके एग्जाम्पल है। इसके अलावा आपके ओशन वाटर जो होता है उसके अंदर भी आपको क्या देखने को मिलता है, minerals देखने को मिलते हैं। कौन कौन से minerals देखने को मिलते हैं, कॉमन सॉल्ट हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ब्रोमाइन एटसेट्रा। जैसे कि आपको पता है मैग्नीशियम का जो हमने देखा था कि इंडियन ओशन के अंदर हमें मैग्नीशियम देखने को मिलता है, राइट। इसके अलावा कॉमन सॉल्ट का आपने देखा ही होगा, जो भी आपके ओशियन एंड ऑल होता है करके, तो उसके अंदर आपका कॉमन सॉल्ट होता है। आपको याद भी होगा, आपने हिस्ट्री में नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ा होगा, तो उसके अंदर गांधी जी ने क्या किया था, जो लॉ तोड़ा था उनने, डिसओबीडिएंट मूवमेंट किया था, उसके अंदर क्या किया था उनने, पानी में से जो भी आपका ओशियन था, जो भी आपका तालाब था, वाटर बॉडीज थी, उसमें से उनने क्या किया था, उसको जो लॉ था आपका सॉल्ट लॉ, उसको ब्रेक करके उनने क्या निकाला था, सॉल्ट निकाला था। तो कहाँ से निकाला था उनने, वाटर में से निकाला था। ओके, समझ में आया, नॉर्मल वाटर में से नहीं निकाला था, जो ओशियन वाटर होता है उसमें से निकाला था। ओके, नाउ अब हमने देख लिया बेटा minerals क्या होते हैं, कैसे वो अकर हुए। अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ minerals के बारे में। So when we are talking about the classification of minerals, so there are three types. Okay, minerals can be classified into three types. First is metallic minerals, second one is non-metallic minerals and third is energy minerals. हम इन सबको डीपली स्टडी करेंगे, don't worry about it. Okay, मैं वन बाय वन करके आपको एक्सप्लेन करूंगी। सो स्टार्ट करते हैं हमारे वेरी फर्स्ट minerals से, that is metallic minerals.
In this these mineral contain metals. ये जो आपके मेटेलिक, नाम से ही समझ में आ रहा है, मेटेलिक मतलब जिस minerals के अंदर क्या हो, मेटल हो। ओके, तो ये जो minerals होते हैं वो क्या कंटेन करते हैं, मेटल को कंटेन करते हैं। अब जब हमने देख लिया उसको क्लासिफिकेशन, क्लासिफाइड कर लिया हमने minerals को जो कि थ्री टाइप्स में होते हैं, लेकिन ये जो आपके मेटेलिक minerals होते हैं ना, इसके भी बच्चा थ्री टाइप होता है। कौन कौन से? एक फेरस minerals होता है आपका, दूसरा आयरन और होता है, and third one is your manganese. अब हम क्या बात करने वाले हैं, सबसे पहले हमने देख लिया मेटालिक minerals क्या होते हैं, उसके थ्री टाइप्स देख लिया। अब हम इनको डीपली पढ़ेंगे। सो, इसके अंदर हम फर्स्ट की जो बात करते हैं वो क्या आपका फेरस minerals. आपको पता होगा फेरस क्या होता है, आपका आयरन का ही नाम होता है आपका। तो हम वैसे minerals के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर आपको आयरन, आयरन मिलता है जिस मिनरल के अंदर। Okay, so these mineral contain iron. जैसे कि मैंने बोला था फेरस minerals कौन से होते हैं जो क्या कंटेन करते हैं, आयरन को कंटेन करते हैं। ओके, क्योंकि फेरस जो है आपका आयरन का साइंटिफिक वर्ड है, आपको पता ही होगा I hope. Now it accounts for about three fourth of the total value of the production of the metallic mineral. और जब हम फेरस minerals की बात करते हैं तो ये आपका कितना, जो भी आपका टोटल मेटालिक मिनरल होता है उसका थ्री बाय फोर्थ क्या करता है आपका, एक तरह से पोर्शन को ये कवर करता है। ओके, तो three by four of the total value of the production of the metallic mineral. तो मेटालिक मिनरल जितना भी होता है उसका थ्री बाय फोर्थ जो पार्ट होता है या पोर्शन होता है वो आपका किसका होता है, फेरस मिनरल का होता है। They provide a strong base for the development of metallurgical industry. और ये क्या करता है आपका, ये एक तरह से स्ट्रॉन्ग बेस प्रोवाइड करता है किसके लिए, जो भी आपकी मेटलर्जिकल इंडस्ट्री रहती है ना उनके डेवलपमेंट के लिए। क्योंकि मेटल नहीं होगा तो ये जो मेटलर्जिक इंडस्ट्री है आपकी वो डेवलप नहीं कर पाएंगे, और जो हमें इतनी सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ब्रिज एंड ऑल, ये सारी चीज़ें हमारी अच्छे से नहीं हो पाएंगी। या, या फिर हम बोल सकते हैं हमारी जितनी भी चीज़ें मैक्सिमम हम देखते हैं हर चीज़ हमारी किससे बनी होती है, एक तरह से मेटल से बनी होती है बेटा। ठीक है, समझ में आया आपको। फेरस minerals की बात करें, इसके अंदर आपका आयरन होता है, ये थ्री फोर्थ पार्ट कवर करता है आपका। इसके अलावा ये आपका प्रोवाइड करता है स्ट्रॉन्ग बेस। किसका स्ट्रॉन्ग बेस प्रोवाइड करता है आपका, मेटलर्जिक इंडस्ट्री का, जिससे क्या हो सके, वो डेवलप हो सके। ओके, नाउ अब जो सेकंड है आपका आयरन और है। आयरन और की हम बात करते हैं तो it is the basic mineral and the big backbone of industrial development. अब हम आयरन और की बात करते हैं तो ये क्या बोला जा रहा है, बेसिक मिनरल बोला जा रहा है इसे, और ये एक तरह का क्या है, बैकबोन है। किसका बैकबोन है आपका, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का। Got it. हमने आयरन और को क्या बोला, बेसिक मिनरल बोला, साथ के साथ में ये बैकबोन है किसका, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का।
Magnetite is the finest iron ore with a very high content of iron up to 70%. अब ये जो हम आयरन ओर की बात करते हैं, इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा फाइनेस्ट आयरन ओर होता है, मतलब जिसकी क्वालिटी सबसे बेस्ट होती है, वो आपका क्या बोला जाता है, मैग्नेटाइट बोला जाता है। ओके, कौन सा है बेटा वो? मैग्नेटाइट जो है आपका फाइनेस्ट आयरन और है, जिसके अंदर कितना आयरन होता है, 70% के करीब आपका आयरन देखने को मिलता है, अप टू 70%। ऐसा नहीं कि 70% ही देखने को मिलेगा, अप टू 70% देखने को मिलता है। इसके बाद आपका जो दूसरा होता है वो कौन सा होता है आपका, हेमेटाइट। हेमेटाइट और जो है ये भी most important industrial iron ore है in term of the quantity use. जो आपका हेमेटाइट और है बेटा, ये भी एक तरह का आपका आयरन और होता है करके, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। किसके टर्म में, क्वांटिटी के टर्म में, जितना हम उसको यूज करते हैं ना सबसे ज्यादा इसका ही यूज किया जाता है। But has a slightly lower iron content than magnetite. लेकिन अगर हम आयरन और के कंपैरिजन में करें तो ये थोड़ा सा इसकी जो क्वालिटी होती है ना वो लो होती है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, बट थोड़ी सी इसकी क्वालिटी लो होती है। ओके, सबसे बेस्ट क्वालिटी किसकी मानी जाएगी आयरन और के अंदर, मैग्नेटाइट की। लेकिन जो हेमेटाइट है ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसकी क्वांटिटी जो है ना वो बहुत ज्यादा होती है और जिसके कारण सबसे ज्यादा यूज में यही आता है आपका। ओके, और इसके अंदर कितना आपका आयरन कंटेन होता है आपका, 50 to 60%। Okay, now India is rich in good quality iron ore. और जो इंडिया है, इंडिया के अंदर आयरन की जो हम बोलना चाहिए आयरन और की जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी पाई जाती है। The major iron ore belt in India are, अब हम ये देखेंगे कि इंडिया के अंदर कौन से मेजर आयरन और के बेल्ट्स हैं। ओके, फर्स्ट वन जो है आपका वो उड़ीसा झारखंड है। अब इसके बाद जो सेकंड है आपका वो क्या है, Durg Bastar Chandrapur belt in Chhattisgarh and Maharashtra. Third जो है आपका वो कौन सा है, बेलेरी चित्तर दुर्गा चिम चिकमगलूर तुमकुर बेल्ट इन कर्नाटका। थोड़ा सा नाम अजीब सा है, आप इसकी स्पेलिंग याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। फिर फोर्थ जो है आपका Maharashtra Goa belt in Goa and Ratnagiri district of Maharashtra. ये हमने इसके बेल्ट देखे कहाँ कहाँ है आपका। सबसे फर्स्ट जो है वो क्या है आपका, उड़ीसा झारखंड बेल्ट है। सेकंड की हम बात करें तो बेटा महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में है, जो कि दुर्ग बस्तर और चंद्रपुर बेल्ट है आपका। इसके बाद एक और जो आपका आता है, ये बहुत बड़ा नाम है आपका, क्या नाम है आपका, बलेरी चित्रदुर्ग चिकमगलूर तुमकर, ठीक है, बेल्ट जो कहाँ है आपका, कर्नाटका में है। इसकी स्पेलिंग भी आप ऐसे ही याद करना, मतलब इसको ब्रेक कर करके याद करना तो आपको दिक्कत नहीं होगी। ओके, और महाराष्ट्र गोवा बेल्ट के अंदर, गोवा के अंदर एक आपका महाराष्ट्र गोवा बेल्ट है वो, और एक और है आपका रत्नागिरी करके कहाँ, महाराष्ट्र के अंदर। ओके, तो ये आपका एक तरह से मैं बोल सकती हूँ फैक्ट वाली चीजें जो आपको रट्टाफिकेशन करनी पड़ेंगी। ओके, नाउ अब हम बात करते हैं आपकी दूसरे की, वो क्या है आपका मैग्नीशिया की बात करते हैं हम। अगर हम इसकी बात करते हैं तो it is mainly used in the manufacturing of steel and ferro magnesia alloy. अब जब हम मैग्नीशिया की बात करते हैं तो हम इसका कहाँ यूज करते हैं, स्पेशली जो भी स्टील का मैन्युफैक्चरिंग होती है ना बच्चा, उसके अंदर हम इसका यूज करते हैं। और ये फेरो मैग्नेशी जो एलॉय है, एलो क्या होता है आपका, जो चार पांच चीजों से मिलके बना होता है, उसके लिए इसका स्पेशली यूज किया जाता है। It is also used in manufacturing bleaching powder, insecticides and paints. इसके अलावा इसका कहाँ यूज किया जाता है आपका, जो भी ब्लीचिंग पाउडर एंड ऑल बनता है बनता है, इसके अलावा आपका इंसेक्टिसाइड्स जो होते हैं, पेंट्स जो होते हैं, उनके अंदर भी इसका क्या किया जाता है आपका यूज किया जाता है। And Orissa is the largest producer of magnesia ore in India. और अगर हम बात करें इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा कौन सा, मतलब सबसे ज्यादा कहाँ प्रोड्यूस होता है ये, तो उड़ीसा के अंदर ही आपका सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है। ओके, नाउ अब हम बात करेंगे बेटा नॉन फेरस मिनरल की, जिसके अंदर मेटल, मतलब मिन, आ, बोलना चाहिए आपका जो है ना नॉन फेरस, मतलब कि जिसके अंदर आयरन कंटेंट नहीं होगा। ओके, इससे पहले हमने फेरस की बात की थी जिसके अंदर हमने आयरन देखा था, आयरन की क्वालिटी वाइज भी हमने पढ़ लिया किसके अंदर कितनी क्या क्वालिटी होती है, किसका क्या यूज होता है, और कौन कौन सी कौन कौन से जो आपके मिनरल्स है वो कहाँ कहाँ थे फेरस वाले के। अब हम पढ़ेंगे नॉन फेरस मिनरल के बारे में। जब हम नॉन फेरस मिनरल्स की बात करते हैं तो समझ में ही आ रहा है नॉन फेरस, जिस जिन मिनरल्स के अंदर क्या ना हो, आयरन ना हो। These mineral do not contain iron. Okay, now they play role in a number of metallurgic, engineering and electrical industries. ये इनका जो मेन रोल होता है ये कहाँ प्ले करते हैं आपका, एक तो मेटलर्जिक आपकी जो इंडस्ट्री होती है, इंजीनियरिंग जो होती है और इलेक्ट्रिकल जो इंडस्ट्री होती है, इन तीन के अंदर स्पेशली ये मेजर रोल प्ले करते हैं आपका। एंड इसके अगर एग्जाम्पल की बात करें वो क्या है आपके, copper, bauxite, lead, zinc and gold. These are the example of the non ferrous minerals. Okay, तो नॉन फेरस मिनरल की हमने बात की तो ये वो मिनरल है जिनके अंदर आयरन नहीं होता है। ये कौन सी इंडस्ट्री में रोल प्ले करते हैं, स्पेशली तीन के अंदर, एक है आपका मेटलर्जिक, फिर है आपका इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री के अंदर, और ये कुछ इसके एग्जाम्पल दिए गए।
अब इसमें हम बात करते हैं आपके कॉपर की। कॉपर की हम बात करते हैं तो बेटा ये कैसा होता है, वैसे तो आप ये साइंस में भी पढ़ चुके हैं, एज वेल एज आप ये सिक्स सेवन class से ही इनके बारे में पढ़ते आ रहे हैं, बट फिर भी मैं आपको एक मतलब एक आपको प्रॉपर बता देती हूँ, अगर क्योंकि बच्चे भूल जाते हैं तो वो आपके साथ ना हो। जो कॉपर होता है ना, एक तो क्या है, मेलेबल है, डक्टाइल है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। मेलेबल का मतलब आपका क्या होता है बेटा, आपका मेलेबल है, डक्टाइल है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। इसका मीनिंग ये होता है, एक तो उसकी थिन शीट्स बन जाती हैं, आप उसको कितना ही मतलब मोटा हो या कुछ भी, आपको उसको वो कर करके आप थिन शीट बना लेते हो, और साथ के साथ में इसके वायर भी बन जाते हैं, ओके। इसको हम क्या बोलते हैं, मेलेबल एंड डक्टाइल बोलते हैं। और ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी है, जिसके कारण क्या होता है, आप देखते होंगे कि हमारे है ना जो भी वायर्स एंड ऑल होते हैं, जो इलेक्ट्रिकल हमारा बोलना चाहिए पूरा आपका सिस्टम होता है, उसके अंदर आपको इसके केबल देखने को मिलते हैं, ओके। एंड इसकी अगर मैं माइंस की बात करूं आपका, तो मध्य प्रदेश के अंदर कहाँ देखने को मिलता है, बालघाट में, ओके। कॉपर की जो माइंस है वो कहाँ देखने को मिलती है, मध्य प्रदेश में बालघाट में। दूसरा राजस्थान में देखने को मिलती है आपकी, कौन से डिस्ट्रिक्ट में, खेतरी करके जो डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर। इसके अलावा झारखंड में देखने को मिलता है ये आपका सिंह बुम करके जो डिस्ट्रिक्ट है आपका वहां, ठीक है। तो तीन स्टेट में स्पेशली ये लीडिंग प्रोड्यूसर है, तीन स्टेट के अंदर, मध्य प्रदेश, राजस्थान एंड झारखंड, ओके। सबसे पहले बेटा आपको स्टेट याद होने चाहिए, एंड देन स्टेट के बाद कौन से डिस्ट्रिक्ट में वो आपको याद होना चाहिए। मध्य प्रदेश बालघाट, ठीक है, राजस्थान खेतरी, और अगर हम झारखंड की बात करें तो आपका सिंहभूम करके जो है वहां। नाउ अब हम देखेंगे बॉक्साइट के बारे में। बॉक्साइट की हम बात करते हैं तो it is a clay like substance. ये कैसा सब्सटेंस होता है बेटा, ये क्ले टाइप का दिखने वाला सब्सटेंस होता है, जिसके अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, एलोमीना और एल्यूमिनियम, ठीक है। ये इसमें से बाद में हम क्या कर सकते हैं, ऑब्टेन कर सकते हैं। तो बॉक्साइट जो होता है वो आपका क्ले लाइक स्ट्रक्चर होता है, from which, from which alumina and later aluminium is obtain. इसमें से आपका एलोमीना और एल्यूमिनियम भी क्या होता है आपका ऑब्टेन होता है। Aluminium is an important metal because it combines the strength of metal such as iron with extreme lightness and also with good conductivity and great, great malleability. अब क्या बोला जा रहा है, आपका जो एल्यूमिनियम है ना वो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट मेटल बोला जा रहा है, ठीक है। एल्यूमिनियम को क्या बोला जा रहा है, आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट मेटल बोला जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये because it combine the strength of metal, जैसे कि कौन कौन से, आयरन विद एक्सट्रीम लाइटनेस, ठीक है। एक तो ये है ना आपका क्या बोलना चाहिए, बहुत ही ज्यादा लाइट है आपका, और साथ के साथ में ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, और इसकी जो मेलेबिलिटी है ना वो भी बहुत अच्छी होती है।
इन इंडिया, इंडिया के अंदर हम देखें तो ये कहाँ कहाँ देखने को मिलता है आपका, मेनली ये अमरकंटक प्लेट्यू जो है वहां आपका फाउंड होता है, मेकल हिल जो है आपका वहां फाउंड होता है, और इसके अलावा बिलासपुर कटनी जो है वहां के जो वहां का प्लेट्यू रीजन है वहां भी आपको देखने को मिलता है। तीन जगह देखने को मिलता है बेटा मेनली ये इंडिया के अंदर, एक तो अमरकंटक प्लेट्यू, दूसरा मेकल हिल और थर्ड वन जो है आपका बिलासपुर कटनी के अंदर। इसके अलावा हम देखेंगे नॉन मेटेलिक minerals के बारे में। So these mineral do not contain metal. हाँ, अब मैं जैसे कि नॉन मेटेलिक minerals की बात कर रही हूँ तो इसके अंदर क्या होते हैं, इसके अंदर आपके मेटल, इन मिनरल के अंदर आपके मेटल्स नहीं होते हैं। ओके, जैसे कि आपका माइका हो गया, ये किससे बना हुआ है आपका, it is the mineral made up of, made up of a series of plates and leaves. अब ये जो minerals है वो आपका किससे बना हुआ है, प्लेट्स और लीव्स से बना हुआ है। It can be clear, black, green, red, yellow और ब्राउन। ये जो होते हैं, एक तो क्लियर होता है बहुत ब्लैक कलर का, या फिर ग्रीन, रेड, येलो और ब्राउन। थोड़ा वहाँ के एटमॉस्फेयर एंड ऑल वो कौन सी जगह है उससे भी फर्क पड़ता है, वहाँ का सॉइल एंड ऑल कैसा है तो उसके अकॉर्डिंग इसका कलर होता है। Mica is the one of the most indispensable mineral used in electric and electronic industry due to its excellent, excellent dielectricity strength, low power loss factor and insulating properties and resist, resistance to high voltage. जो माइका जो है ना आपका बेटा, एक तो ये कैसा मिनरल बोला जा रहा है, one of the most indispensable minerals बोला जा रहा है ये, जो कहाँ यूज होता है आपका, इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के अंदर यूज होता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है ना वो बहुत अच्छी है और लो पावर लॉस फैक्टर है इसका, जो भी आपका पावर लॉस फैक्टर है उसका क्या है, कम है। और साथ के अंदर इसके अंदर क्या है बेटा, इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी जो है ना वो बहुत अच्छी है, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है आपको करंट वरंट नहीं लगता है। और ये क्या करता है, कितना भी हाई वोल्टेज हो उसको रेसिस्टेंस करने की, मतलब इसके अंदर रेसिस्टेंस करने का भी क्या होता है, पावर होता है। तो माइका को क्या बोला जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इनडिस्पेनेबल minerals बोला जा रहा है। क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि ये इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के अंदर यूज होता है because of it dielectric strength, और जो इसका पावर लॉस फैक्टर है वो भी कम होता है, साथ के साथ इसके अंदर इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी भी है और ये हाई वोल्टेज को क्या करके रखता है, रेसिस्टेंस करके रखता है। अगर इसकी हम, अ, लीडिंग प्रोड्यूसर की बात करें तो कहाँ कहाँ है, एक तो आपका छोटा नागपुर प्लेट्यू है ना, वहां है नदर एज के अंदर। इसके अलावा आपका कोडरमा गया करके है आपका हाजरीबाग बेल्ट जो है झारखंड के अंदर। ओके, यहाँ आपका क्या देखने को मिलता है आपको माइका के, आ, माइका के ये क्या है आपके लीडिंग प्रोड्यूसर है एक तरह से। ओके, समझ में आया? छोटा नागपुर प्लेट्यू और कोडरमा गया और हजरा नहीं हजरीबाग करके आपका जो बेल्ट है झारखंड में वहां। इसके अलावा Ajmer, Rajasthan, Nellore mica belt of Andhra Pradesh. इसके अलावा आंध्र प्रदेश और राजस्थान के अंदर भी आपको इसके आ, बोलना चाहिए ये प्रोड्यूस होता है वहां भी। इसके अलावा हम देखेंगे सेकंड जो है आपका वो है my sorry limestone. Okay, limestone is found in association with rock composed of calcium carbonate और कैल्शियम एंड मैग्नीशियम कार्बोनेट। जो लाइमस्टोन है ना बेटा वो फाउंड होता है कहाँ? एसोसिएशन विथ रॉक कंपोज्ड। ठीक है, जो भी कंपोज्ड होते हैं रॉक आपके कौन कौन से कंपोज होते हैं? Calcium carbonate and calcium and magnesium carbonate. जब इन सब का कंपोजिशन होता है या कंपोज होते हैं तो इसके एसोसिएशन से क्या होता है आपका लाइमस्टोन फाउंड होता है। It is the basic raw material for the cement industry and essential for smelting iron ore in the blast furnace. इसके अलावा ये जो है ना आपका ये बेसिक रॉ मटेरियल बोला जा रहा है आपका किसके लिए? जो सीमेंट इंडस्ट्री होती है उसके लिए, और स्मेल्टिंग आयरन और होता है उसके लिए क्या बोला जा रहा है? ये बेसिक रॉ मटेरियल बोला जा रहा है। मतलब कि ये नहीं होगा तो वो चीजें इतने इजिली नहीं हो पाती, इसलिए इसको बेसिक रॉ मटेरियल बोला जा रहा है। ओके, नाउ अब हम देखेंगे, हमने ये तो पढ़ लिया आपका कि minerals क्या होते हैं, उसका मोड क्या है। इसके अलावा हमने डिफरेंट टाइप्स के minerals भी देख लिया आपके, और उसमें भी आपके नॉन फेरस, फेरस, मतलब पहले मेटेलिक, नॉन मेटेलिक, उसके भी हमने अंदर का क्लासिफिकेशन सब देख लिया। अब जब हम ये देख रहे हैं कि minerals इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, हर चीज हमारी जो है वो minerals से बनी हुई है करके आपके, तो हम इसको कंजर्व कैसे करके रखें। ओके, तो अब हमें यही देखना है कि कंजर्वेशन ऑफ minerals क्या होता है या हम कैसे कर सकते हैं। सो, सबसे पहले जब हम कंजर्वेशन ऑफ minerals की बात करते हैं तो आप सबसे पहले दिमाग में ये बात आएगी कि हमें उसकी जरूरत क्या है, हमें क्यों कंजर्व करके रखना है उन्हें। ओके, सो फर्स्ट जो इसका पॉइंट है वो आपका क्या होगा, mineral deposit are present in very less quantity in the world, that is one percent of the earth crust. जो आपके minerals हैं वो कैसे हैं बेटा, वो जो उनका डिपॉजिट है वो बहुत ही कम है। ओके, जो उनकी क्वांटिटी है ना वो बहुत कम है। इवन कितनी कम है, अगर हम अर्थ क्रस्ट की पूरी बात करते हैं उसका सिर्फ वन परसेंट। सो कोई चीज अगर कम होती है तो उसको हमें कंजर्व करके रखने की जरूरत होती है। तो पहली चीज समझ में आ गई, ये अर्थ क्रस्ट के अंदर बहुत कम होते हैं, कितने, सिर्फ वन परसेंट के करीब, इसलिए हमें इनको क्या करने की जरूरत है, कंजर्व करके रखने की जरूरत है।
Second, the geological process of mineral formation are so slow while the consumption rate is very fast. Therefore, mineral resources are finite and non-renewable. As you know that minerals को बनने में it will take lots of time, ठीक है, millions of billions year लगते हैं इनको बनने के लिए। इन शॉर्ट मैं ये भी बोल सकती हूँ उसका जो जियोलॉजिकल प्रोसेस है, जियोलॉजिकल प्रोसेस ही मतलब ये उसको बनने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, तो हम बोल सकते हैं इसके फॉर्मेशन के अंदर बहुत ज्यादा टाइम लगता है। बट जो हमारा कंजप्शन रेट है, बनने में बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, लेकिन हम उसको कंजर्व बहुत फास्ट से कर रहे हैं, ठीक है, जिसके कारण ये क्या हो जाएँगे, एक दिन खत्म हो जाएँगे। इसलिए हमें क्या करना चाहिए इनका, क्योंकि ये फाइनाइट रेशियो में है, ठीक है, बहुत सारे नहीं है, इनका एक फाइनाइट रेशियो है कि इतने ही है, तो हमें, और ये नॉन रिन्यूएबल है। नॉन रिन्यूएबल क्यों है बेटा, क्योंकि इसके बाद भी अगर ये बन तो जाते हैं, ये तो नहीं बोलूँगी बनेंगे नहीं, बट इनको बनने में इतना ज्यादा टाइम लगता है, मिलियंस एंड बिलियंस ईयर, तो एक तरह से वो क्या हो जाते हैं, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स हो जाते हैं। इसलिए इन्हें हमें सोच समझ के यूज करना चाहिए, साथ के साथ में कंजर्व करके भी रखना चाहिए। Okay, so we have to conserve mineral so that it is available for future generation, क्योंकि ऑब्वियसली बात है सिर्फ हमने यूज कर लिया, आगे वाली जो हमारी जनरेशन आने वाली और उनको ही कुछ यूज करने को नहीं मिलेगा तो मतलब उन्हें भी अच्छा नहीं लगेगा ना। तो हमें कैसे करना है कि हमें अपनी जो भी ज़रूरत है उनको तो पूरी करना है, बट हमें उसको फालतू में यूज नहीं करना, ठीक है, हमें थोड़ा सा सेव करके रखना है, हम बोल सकते हैं कंजर्व करके रखना है, जिसके कारण हमारी फ्यूचर जनरेशन क्या कर सके, यूज कर सकते हैं। इन शॉर्ट, जैसे कि आपने ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर वन पढ़ा था, रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, उसके अंदर हमने देखा था कि कैसे हम है ना रिसोर्सेज को सस्टेन कर सकते हैं, तो वही सारी चीजें हम उसको कैसे कंजर्व करके रखना है वही यहाँ बताया गया है। तो आपको उसको रट्टाफिकेशन करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा आप उससे लिंक करोगे तो आप अपने मन से भी लिख सकते हो। वैसे भी आप 10th class के अंदर आ गए हो, राइट, हर आंसर आप याद नहीं कर सकते, आपको क्या करना है, समझना है, खुद के ओन वर्ड्स में लिखना है। अब ठीक है, हमने ये तो देख लिया कि हमें उसको कंजर्व करने की क्यों जरूरत है, बट अब हम करेंगे कैसे, हमें वो भी तो देखना पड़ेगा ना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमें मार्क्स तो अच्छे लेके आने हैं, लेकिन कैसे लेके आएँगे, तो उसके लिए भी तो स्ट्रेटेजी बनाई जाती है ना, वैसे भी इसके लिए भी एक स्ट्रेटेजी होती है। सबसे पहले क्या बोला जा रहा है, a joint effort has to be made in order to use our mineral resources in a planned and sustainable manner. हमें एक तरह से क्या करना चाहिए, हमें एक तरह से प्लान बनाना चाहिए कि हम कैसे minerals के जो रिसोर्सेज होते हैं उनको हम कैसे यूज करें और ऐसे मैनर में यूज करें जिसके कारण क्या हो वो सस्टेन हो सके। ओके, तो आज ज्वाइंट एफर्ट क्या बोला जा रहा है, एक ज्वाइंट एफर्ट बनाना चाहिए हमें, किस ऑर्डर में, कि जो भी हम मिनरल का यूज कर रहे हैं वो क्या हो, प्लान हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम किसी चीज की प्लानिंग करके रख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम काम करते हैं तो हमारा काम ज्यादा अच्छे से होता है, राइट। और साथ के साथ में हम उसको सस्टेनेबल मैनर के अंदर भी यूज कर सकें, मतलब कि हमें जितनी जरूरत है हम उतना यूज करें, नहीं है तो हमें फालतू में वेस्ट नहीं करना चाहिए। Okay, Improved technology need to be constantly evolved to allow use of low grade ores at low cost. इसके अलावा हमें जो टेक्नोलॉजी एंड ऑल उसको भी, उसको भी क्या करना चाहिए, हमें इम्प्रूव करना चाहिए, जिसके कारण क्या हो सके आपके जो लो ग्रेड्स के भी आपके ओर्स हैं उनको हम क्या कर सके, लो कॉस्ट में करके हम उसका यूज कर सकें। ओके, साथ के साथ हमें रिसाइकलिंग करनी चाहिए, ठीक है। आपने थ्री आर पढ़े होंगे, थ्री नहीं फोर आर जो थे वो आपने पढ़े थे रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट के अंदर, ठीक है, उसी के बारे में यहाँ बोला जा रहा है। उसमें से एक आर की बात हो रही है आपकी रिसाइकलिंग। हमें मेटल का क्या करना चाहिए, रिसाइकलिंग करना चाहिए। कैसे रिसाइकलिंग करते हैं हम, जो आपने देखा होगा स्क्रैप वाले आते हैं, मतलब क्या बोलते हैं उन्हें, भंगार वाले जो बोलते हैं करके, वो हमारा जो सामान टूट जाता है लोहे वोहे का या कुछ भी, तो वो लेके चले जाते हैं। तो वो क्या करते हैं उसके बाद, वो कहीं और जाके उसको सेल करते हैं एंड then उसको रिसाइकिल किया जाता है उस मेटल को, उसको ऐसे फेंका नहीं जाता है, वो क्या करते हैं उसको रिसाइकिल करते हैं, जिसके कारण हम क्या कर सके, उसी का दोबारा यूज कर सके। ओके, नाउ ये तो बेटा हमारी बात हो गई आपके minerals के बारे में। हमने देख लिया minerals क्या होते हैं, कैसे उनका मोड ऑफ अकरेंस क्या है, साथ के साथ में हमने ये भी देख लिया कि कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं और कौन-कौन से minerals कौन-कौन से स्टेट में पाए जाते हैं। अब हम बात करेंगे हमारी energy resources की। सो energy resources की हम बात करते हैं तो एनर्जी जो है बेटा वो हमारी हर चीज में यूज होती है। ओके, बिना एनर्जी के हम कुछ कर ही नहीं सकते। फॉर एग्जांपल अगर आप खाना नहीं खाओगे आपके अंदर एनर्जी नहीं होगी, आपके अंदर एनर्जी नहीं होगी तो आप कुछ काम भी नहीं कर पाओगे। ये तो नॉर्मल एनर्जी की हमने बात कर ली। और इसके अलावा हमारी बहुत सारी एनर्जी होती है, हीट एनर्जी होती है, लाइट एनर्जी होती है आपकी, है ना, तो बहुत सारी एनर्जी होती है आपकी, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की आपकी एनर्जी होती है, जिनके बारे में हम क्या करने वाले हैं यहाँ पढ़ने वाले हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स होता है आपका। ओके, जैसे कि एनर्जी की अगर हम बात करें तो आपको कुक के अंदर एनर्जी की जरूरत होती है, लाइट प्रोवाइड करना है तो भी आपको इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी की जरूरत होगी, हीट के लिए भी आपको एनर्जी की जरूरत होगी, एंड आपको व्हीकल को प्रोपल करना है उसके लिए भी आपको एनर्जी की जरूरत होगी। साथ के साथ में आपको किसी भी मशीनरी को ड्राइव करना है इंडस्ट्री के अंदर, उसके अंदर भी आपकी क्या लगेगी, एनर्जी लगेगी। ठीक है, that is a different thing कि सब जगह सेम एनर्जी नहीं लगती है, कहीं आपकी मैकेनिकल एनर्जी यूज होती है, कहीं आपकी काइनेटिक एनर्जी यूज होती है, कहीं आपकी हम बोल सकते हैं हीट एनर्जी यूज होती है, लाइट एनर्जी यूज होती है, इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी यूज होती है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की, जहां जैसी एनर्जी की जरूरत होती है वहां वैसी एनर्जी लगती है आपकी, लेकिन एनर्जी आपकी हर जगह लगती है। ओके, अगर अभी मैं बोल रही हूँ उसमें भी मुझे एनर्जी लग रही है और आप सुन रहे हो उसमें भी आपको क्या लग रही है, एनर्जी लग रही है। ओके, और जो ये मैं वीडियो बना रही हूँ उसमें भी इलेक्ट्रिसिटी लग रही है तो उसमें भी एनर्जी लग रही है, इतनी सारी लाइटें एंड ऑल आ रही हैं, इन सब में भी क्या लग रही है, आपकी एनर्जी लग रही है। It can be generated from few mineral like coal, petroleum, natural gas, uranium and from electricity. अगर हम बात करते हैं एनर्जी, एनर्जी कैसे जनरेट होती है? एनर्जी आपके फ्यूल मिनरल से क्या होती है, जनरेट होती है। जैसे कि कौन-कौन से हो गया आपके, कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गई, यूरेनियम हो गया। ये सारे बहुत सारे इसके क्या है तरीके हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, आपकी एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं। ओके, नाउ अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ energy resources के बारे में। सो energy resources की क्लासिफिकेशन की हम बात करें तो सबसे पहला जो है वो है कन्वेंशनल रिसोर्सेज, कन्वेंशनल सोर्स। फिर हम नॉन कन्वेंशनल पढ़ेंगे। जब हम कन्वेंशनल सोर्स की बात करते हैं, इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें आती हैं बेटा? आपकी आती है firewood, cattle dung, coal, petroleum, natural gas and electricity. ठीक है, फायरवुड, वुड को फायर करके हम क्या करते हैं, एनर्जी जनरेट करते हैं। इसके अलावा कैटल डंग केक जो होते हैं, मतलब कि आ, क्या बोलते हैं उसे, कंडे जो होते हैं, जो गाय के गोबर के और क्या बोलते हैं आपके बफेलो जो होती है उनके जो गोबर के बनते हैं आपके, उनका यूज किया जाता है। Coal, petroleum, natural gas and electricity, इन सबको हम क्या बोलते हैं, कन्वेंशनल सोर्स बोलते हैं। किसका, एनर्जी का। अब इसके बाद हम बात करते हैं नॉन कन्वेंशनल सोर्स की। नॉन कन्वेंशनल सोर्स में आपका कौन कौन सा आता है, सोलार, विंड आपका, ठीक है। इसके अलावा tidal, geothermal, biogas and atomic energy, ये सारे आपके नॉन कन्वेंशनल सोर्स होते हैं। तो आपको बेटा पता होना चाहिए कन्वेंशनल सोर्स कौन कौन से होते हैं और नॉन कन्वेंशनल सोर्स आपके कौन कौन से होते हैं। Okay, now conventional source of energy, अब हम क्या करेंगे, इनको डीप पढ़ेंगे। सबसे पहले जो है आपका कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी है। It is it is the most abundantly available fossil fuel. ठीक है, ये क्या बोला जा रहा है आपका अवेलेबल है अच्छा खासा फॉसिल फ्यूल आपका। ठीक है, it is used to power generation to supply energy to industry as well as for domestic need. ये जो आपका कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, एक तो ये हमारे एनवायरनमेंट में अच्छा खासा अवेलेबल है, एज वेल एज इससे हम क्या करते हैं, पावर को जनरेट करते हैं। ठीक है, और जो पावर जनरेट होती है उसको हम क्या करते हैं, इंडस्ट्री को एज वेल एज जो भी हमारी डोमेस्टिक नीड होती है, जो भी हम घर वर में यूज करते हैं, उसके लिए क्या किया जाता है, आपका सप्लाई किया जाता है। इसी के थ्रू हम एनर्जी को क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं। Coal is the form due to the compression of plant material over millions of year. अब इसके अंदर ईयर नहीं, सॉरी ईयर्स। अब इसके अंदर क्या बोला जा रहा है, जो आपका कोल का फॉर्मेशन होता है ना, वो कैसे होता है, जो भी आपका प्लांट के मटेरियल होते हैं वो क्या होते हैं, कंप्रेशन होते हैं, ठीक है, ओवर मिलियंस ऑफ ईयर। जैसे कि मैंने आपको बताया था कोल, पेट्रोलियम एंड ऑल, इनको बनने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, राइट। तो इनका क्या होता है, कोल का फॉर्मेशन क्या होता है, जो भी प्लांट मटेरियल एंड ऑल होते हैं वो क्या होते जाते हैं, कंप्रेशन होते जाते हैं, होते जाते हैं, दबते जाते हैं, दबते जाते हैं over millions of year, and then वो कोल के अंदर क्या हो जाते हैं आपके, कन्वर्ट हो जाते हैं। बट जितना मैं इजिली बोल रही हूँ ना, इतने इजिली होते नहीं है, it will take time. Now अब हम टाइप्स ऑफ कोल की बात करते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा कन्वेंशनल के बारे में अगर हम पढ़ रहे थे तो हमने कोल देखा था। कोल के भी क्या होते हैं बेटा, फोर टाइप्स होते हैं, ठीक है। अब इनको हमने किस बेसिस पे डिवाइड किया हुआ है या क्लासिफाई किया गया है, उनकी क्वालिटी के बेसिस पे, ओके। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, <clears throat> there are various type of coal on the degree of compression and the depth and time of burial, ठीक है। मतलब कि वो डिपेंड करता है, जितना ज्यादा पुराना कोल होगा उतना ज्यादा अच्छा होगा, जितना ज्यादा वो नीचे तक दबा होगा उतना ही ज्यादा वो अच्छा कोल होगा। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बात है, एक तो वो बहुत पुराना होता जाएगा और साथ के साथ में वो नीचे होता जाता है, जिसके कारण क्या होता है, जो हमारे अर्थ है ना उसके अंदर क्या होता है आपका, जो गर्मी होती है वो बढ़ती जाती है, टेम्परेचर नीचे बढ़ता जाता है, जिसके कारण उसके अंदर जो भी ड्राइनेस एंड ऑल होती है वो क्या हो जाती है आपकी पूरी तरीके से खत्म हो जाती है। और जितना सूखा हुआ होता है आपका कोल उतना ही अच्छा वो आपको एनर्जी देता है या उतना ही अच्छा यूज करने में होता है, ठीक है। तो उसी के बेसिस पे हम इसको देखने वाले हैं। सो, सबसे पहला जो है वो है आपका पिट। ये क्या होता है, इसके अंदर लो कार्बन होता है और हाई मॉइस्चराइजर कंटेन होता है। क्यों? क्योंकि ये सबसे ऊपर रहता है क्रस्ट में, ओके। तो इसके अंदर क्या होता है, कार्बन की जो बोलना चाहिए कंटेन है वो तो कम है और मॉइस्चराइजर क्या है इसका ज्यादा है, क्योंकि ऊपर होता है तो ऑब्वियसली बात है बारिश होती है या हम भी पानी वानी डालते हैं एंड ऑल करते हैं, तो वो क्या होता है पानी को वो भी थोड़ा सा सोख लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे कि ऑब्वियस सी बात है कि ये थोड़ा सा मॉइस्चराइजर होगा तो जिसके कारण लो हीटिंग कैपेसिटी होगी, उसके कारण वो इतना प्रॉपर अच्छे से जलेगा नहीं। जैसे कि आपने भी देखा होगा कभी कोई वुड को आपने गीला करके जलाओ और सूखी वुड को जलाओ तो देखना जो ड्राई वाली होती है ना वो जल्दी जलती है और उसमें धुआं भी कम निकलता है। लेकिन जो आपकी है ना, जो आप जिसके अंदर मॉइस्चराइजर होता है ना, थोड़ा सा गीलापन होता है, नमीपन होती है ना, उसको जलने में टाइम भी लगता है और साथ के साथ में उसमें धुआं भी बहुत होता है, ओके। तो ये जो पीट है आपका वो कैसा है बेटा आपका, ये एक तरह से हम बोलेंगे आपका लो कार्बन है और इसका हाई मॉइस्चराइजर कंटेन होता है और इसकी जो हीटिंग कैपेसिटी है वो भी क्या है आपकी कम है। अब सेकंड हम बात करते हैं लिग्नाइट के। लिग्नाइट की हम बात करते हैं तो लो ग्रेड ब्राउन कोल, ये भी कैसा है, लो ग्रेड का है, जो कि एक तरह का ब्राउन कोल है which is soft with high moisturiser content, जो क्या होता है एक तरह का सॉफ्ट है और इसके अंदर भी बहुत, बहुत सारा मॉइस्चराइजर देखने को मिलता है। नाउ थर्ड की हम बात करते हैं बिटुमिनस की अगर हम बात करते हैं, बिटुमिनस के अंदर क्या होता है, ये बहुत अंदर तक होता है, ठीक है। Subject to increase temperature, most popular coal in commercial use. इसकी जो क्वालिटी होती है ना वो अच्छी होती है, इससे भी अच्छी क्वालिटी के होते हैं, बट ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी मानी जाती है जो कि एक तरह से रीजनेबल रेट में होती है, इसलिए ये मोस्ट पॉपुलर है किसके लिए, कमर्शियल यूज के लिए। ओके, और इसका आ, बोलना चाहिए क्यों हम इसका यूज कर रहे हैं कमर्शियल यूज के अंदर, क्योंकि ये क्या होता है, इसके अंदर ये बहुत नीचे तक होता है, थोड़ा पुराना होता है तो अर्थ के नीचे तक चला जाता है, वहां उसको टेम्परेचर ज्यादा मिलता है, जिसके कारण क्या होता है इसकी जो भी मॉइस्चराइजर होती है वो सूख जाती है, ठीक है। तो ये ड्राई फॉर्म में होता है और ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं होता है, ये जो होता है वो आपका एक तरह से अफोर्डेबल होता है, जिसके कारण ये बहुत ज्यादा पॉपुलर है कमर्शियल यूज के लिए। इसके अलावा आपका बेटा होता है एंथ्रासाइट करके। एंथ्रासाइट जो होता है ना वो आपका हाईएस्ट क्वालिटी हार्ड कोल होता है। एक तो ये बहुत ज्यादा हार्ड होता है, जिसके पहले हमने देखा था कि वो थोड़ा सॉफ्ट था, ये एक तो हार्डेस्ट कोल होता है और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। बट एक्चुअली में क्या होता है ना, ये कंपैरिजन टू बिटमिनस और उसकी कंपैरिजन में क्या होता है, ये बहुत एक्सपेंसिव होता है। ओके, इसलिए लोग बाग हमारा मैक्सिमम किसका यूज करते हैं, बिटमिनस का यूज करते हैं। In India coal occur in Gondwana and territory rock stage. अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर कोल कहाँ देखने को मिलता है, गोंडवाना के अंदर। जैसे कि आपको पता है गोंडवाना जो है वो आपका इस अर्थ का हम बोल सकते हैं बहुत पुराना आपका एक तरह से क्या बोलना चाहिए कॉन्टिनेंट हुआ करता था, इसलिए यहाँ आपका सबसे ज्यादा कोल देखने को मिलता है। The major resources of Gondwana coal are located in. अब हम गोंडवाना की भी बात करें तो वहां कौन कौन से मेजर रिसोर्सेज है, वहां भी कहाँ कहाँ मेनली हमें देखने को मिलता है, तो वेस्ट बंगाल और झारखंड के यहाँ आपका दामोदर वैली है, वहां देखने को मिलता है। झारिया, रानीगंज, बोकारो, ये आपसे पूछे जाते हैं स्पेशली, ये तो आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। झारिया, रानीगंज और बोकारो, इनमें से एक आध आपका क्वेश्चन आ ही जाता है बेटा, ठीक है। तो कोल जो इंडस्ट्री है आपके या कोल के कोल जो आपको देखने को मिलता है गोंडवाना के अंदर, वो कहाँ, एक तो वेस्ट बंगाल और झारखंड में देखने को मिलता है आपको, कहाँ, दामोदर वैली के अंदर। इसके अलावा झारिया, रानीगंज और बोकारो में देखने को मिलता है। और आपका गोदावरी, महानदी, सोन एंड वर्धा वैली जो है वहां भी आपको क्या देखने को मिलता है, कोल की माइनिंग आपको देखने को मिलती है। Tertiary coal occur in the north eastern state of Meghalaya, Assam, Arunachal Pradesh and Nagaland. इसके अलावा आपका ये जो स्टेट है मेघालय, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, जो भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट है वहां भी आपको क्या देखने को मिलता है, आपको कोल अकर होता है वहां भी। ओके, नाउ अब हम बात करेंगे पेट्रोलियम की। So it provide fuel for heat and lighting, lubricant for machinery and raw material for manufacturing industry. जो पेट्रोलियम है ये भी आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये ऐसा फ्यूल है जो क्या प्रोवाइड करता है, हीट और लाइट प्रोवाइड करता है। इसके अलावा मशीनरी के अंदर लुब्रिकेंट प्रोवाइड करता है, मतलब कि जब भी कोई है ना लोहे की चीज होती है वो बहुत ज्यादा टाइट हो जाती है तो हम क्या करते हैं, पेट्रोलियम अगर उसके अंदर डालते हैं तो वो क्या हो जाती है, लुब्रिकेंट होती है, ठीक है, मतलब कि वो इजिली वर्क करने लगती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कभी आपका, आपके यहाँ कोई आयरन की जो चैनल होती है वो चलने में दिक्कत जाती है, या फिर आपके ताले होते हैं वो लोहे के होते हैं उनको लगाने में दिक्कत जाती है, तो थोड़ा सा क्या कर लिया जाता है, पेट्रोलियम आपका डाल लिया जाता है। इसके अलावा आपका क्या होता है, ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए भी बहुत ज्यादा यूजफुल होता है एज अ रॉ मटेरियल, क्योंकि ऑब्वियसली बात है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री तभी तो चलेगी जब पेट्रोलियम, पेट्रोलियम होगा आपका। इसके अलावा बोला जा रहा है petroleum refining act as a nodal industry for synthetic textile, fertiliser and numerous chemical industry. और जो पेट्रोलियम रिफाइनरीज हैं वो कैसे एक्ट करती हैं, आपकी नोडल इंडस्ट्री की तरह एक्ट करती हैं, जैसे कि आपका सिंथेटिक टेक्सटाइल हो गया, फर्टिलाइजर हो गया, और इसके अलावा बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्री जो है उसके अंदर भी इसका क्या होता है, आपका यूज होता है। About 63% of India petroleum production is from Mumbai High, 18% from Gujarat and 16% from Assam. अब देखो <clears throat> जो हमारे यहाँ जितना भी पेट्रोलियम आता है उसमें से 63% जो है पेट्रोलियम वो आपको कहाँ देखने को मिलता है, मुंबई हाई पे देखने को मिलता है। 18% जो है वो आपको गुजरात में देखने को मिलता है और 16% आसाम में देखने को मिलता है बच्चा। ओके, अब हम बात करेंगे नेचुरल गैस की अपनी। So it is used as a source of energy as well as industrial raw material in the petrochemical industry. जो ये आपका एनर्जी है इसको हम आपका इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल में भी यूज करते हैं आपका, और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में भी इसका यूज किया जाता है। It is considered as environment friendly fuel because of low carbon dioxide emission. अब क्या बोला जा रहा है, ये आपका एक तरह से एनवायरमेंट फ्रेंडली फ्यूल बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर में से जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो बहुत कम की मात्रा में निकलता है, ठीक है। आपने देखा भी होगा आजकल व्हीकल एंड ऑल आ रहे हैं, वो भी नेचुरल गैस पे बनने लगे हैं करके, है ना। Natural gas has been discover in the Krishna Godavari basin, Mumbai high. कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? कृष्णा गोदावरी बेसिन में देखने को मिलता है, मुंबई हाई में देखने को मिलता है, allied fields, Gulf of Cambay, Andaman and Nicobar island. यहाँ आपके नेचुरल गैस डिस्कवर किए जाते हैं, यहाँ आपको देखने को मिलते हैं। ओके, नाउ अब हम इसके अंदर एनर्जी के अंदर इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ेंगे। So it has a wide range of application in today's world. इसका जो है इलेक्ट्रिसिटी का तो ऑब्वियसली बात है, बिना इलेक्ट्रिसिटी के तो आजकल कुछ काम ही नहीं चलता है, राइट right? आजकल लोग बाग बिना इलेक्ट्रिसिटी के रह ही नहीं सकते। तो जो इलेक्ट्रिसिटी का जो आ, क्या बोलना चाहिए आपका एप्लीकेशन बोला जा रहा है, वो बहुत वाइड एप्लीकेशन बोला जा रहा है, specially today's world. Electricity is generate mainly in two ways. Electricity जो होती है मेनली टू वेज में हम जनरेट कर सकते हैं। By running water which drive hydro turbines to generate hydro electricity. जब हम वाटर के थ्रू, जो आपने देखा होगा डैम एंड ऑल बनते हैं, जब हम वाटर के थ्रू क्या करते हैं आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। कैसे जनरेट करते हैं? आपका टर्बाइंस जो लगी रहती हैं उसके through. And by burning other fuels such as coal, petroleum and natural gas to drive turbines to produce thermal power. इसके अलावा हम क्या करते हैं, हम उसके अंदर कुछ फ्यूल्स का भी यूज कर सकते हैं, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, जिसके कारण क्या आता है आपका टर्बाइन जो होती है वो ड्राइव होती है और वो प्रोड्यूस करती है थर्मल पावर को। ओके, दो टाइप का हमने देख लिया, एक तो रनिंग वाटर के थ्रू होता है आपको, जिसके कारण आपका ड्राइव्स होती हैं हाइड्रो टर्बाइंस, जिसके कारण आपकी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। इसके अलावा जो हमारे कुछ फ्यूल्स होते हैं कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, इनके थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं आपके थर्मल पावर को प्रोड्यूस करते हैं। Okay, now hydro electricity is generate by fast flowing water. जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी होती है ना बेटा, वो जो जनरेट होती है ना, टर्बाइंस चलती हैं, वो जो वाटर फ्लो होता है ना वो बहुत ही ज्यादा स्पीड से आपका फ्लो होता है, तभी आपकी ये इलेक्ट्रिसिटी बन पाती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। हाइड्रो का मतलब ही होता है आपका water. It is a renewable resources. ये कैसा रिसोर्स है आपका? रिन्यूएबल है, बिकॉज अगर हमारे यहाँ पानी, हमें ये बात अलग है कि हमें पानी का भी बहुत अच्छे से यूज करना चाहिए, मिसयूज नहीं करना चाहिए, बट हमारा ये एक तरह से रिन्यूएबल कैसे बोला जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है हमें पता है गर्मी के बाद बारिश तो आएगी ही, बारिश आएगी तो हमारे पास पानी भी आएगा, इसलिए हम इसको रिन्यूएबल रिसोर्स बोलते हैं। मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है इसके आपके, कौन कौन से प्रोजेक्ट है ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। Bhakra Nangal, Damodar valley corporation, Kopila hydel project etcetera, जो ये क्या करते हैं आपके प्रोड्यूस करते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को। कौन कौन से बेटा? तीन है, भाखरा नांगल, ठीक है, दामोदर वैली और कोपिल हाइडल प्रोजेक्ट करके, ये तीन है आपके जो प्रोड्यूस करते हैं आपकी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को। Thermal electricity is generate by using coal, petroleum and natural gas. और जो थर्मल इलेक्ट्रिसिटी है वो कैसे जनरेट होती है? जब आप कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस का यूज करते हो, उसके बाद आप थर्मल इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर सकते हो, प्रोड्यूस कर सकते हो, या हम बोल सकते हैं जनरेट कर सकते हैं। Okay, the thermal power station use non renewable fossil fuel for generating electricity.
और बेटा जो थर्मल पावर स्टेशन होते हैं इसके अंदर जो आपके फॉसिल फ्यूल का यूज किया जाता है वो कौन से फॉसिल फ्यूल्स होते हैं? फॉसिल फ्यूल होते हैं आपके नॉन रिन्यूएबल, ओके, एंड उनके थ्रू क्या होती है आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। ओके बच्चा, यहाँ आपको समझ में आया। नाउ अब हम देखेंगे non conventional source of energy. अभी तक हमने क्या देखा, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी देखा था। अब हम non conventional source of energy देखेंगे, जिसके अंदर सबसे पहले हम देखेंगे न्यूक्लियर और atomic energy. So it is obtained by altering the structure of atom. ये किससे ऑब्टेन होता है? जो भी आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम होता है उसको हम क्या करते हैं, अल्टर करते हैं, उसके थ्रू ये ऑब्टेन किया जाता है। It is use to generate electric power. इसका हम क्यों यूज करते हैं? पावर को जनरेट करने के लिए, जो भी इलेक्ट्रिक पावर होता है ना उसको जनरेट करने के लिए। अब इसमें भी हम यूरेनियम एंड थोरियम की अगर हम बात करते हैं तो ये कहाँ है आपका? झारखंड और अरावली रेंज जो है राजस्थान में, वहां आपको ये जो आपके क्या बोलना चाहिए non conventional source of energy वो आपको देखने को, ये जो मेटल है आपके आ, क्या बोलना चाहिए आपके minerals है वो आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा the monazite sand of Kerala is also rich in thorium, ठीक है। एक तो न्यूक्लियर और एटॉमिक एनर्जी की बात कर रहे हैं हम, इसके अंदर क्या किया जाता है, आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम को अल्टर करके हम ऑब्टेन करते हैं इस एनर्जी को, एंड then हम इससे क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करते हैं। और अगर हम इसकी अवेलेबिलिटी देखें तो झारखंड और राजस्थान में देखने को मिलती है आपकी यूरेनियम एंड थोरियम की। इसके अलावा केरला के अंदर भी आपका मोनोजाइट सैंड्स करके है जहां आपको थोरियम मिलता है, ओके। इसके बाद बेटा हम बात करते हैं आपकी सोलार एनर्जी की। अगर हम सोलार एनर्जी की बात करते हैं तो India is a tropical country. India कैसी है? Tropical country. यहाँ अच्छा खासा क्या होता है बेटा, आ, हमारे यहाँ सन रेज अच्छी खासी आती है, जिसके कारण हम सोलार एनर्जी इजिली मतलब बना सकते हैं, okay. India is a tropical country, therefore it has enormous possibility of tapping solar energy, ठीक है। Photo photovoltaic technology convert sunlight directly into electricity. अब क्या होती है, हमारे यहाँ एक टेक्नोलॉजी होती है जिसको हम बोलते हैं फोटोवोल्टेक टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो जिसके अंदर क्या होता है, जो भी सनलाइट आती है उसको हम डायरेक्टली किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के अंदर। Solar energy is fast becoming popular in rural and the remote area, which help in minimizing the dependence of rural household on firewood and the dung cakes that will contribute to environmental conservation and adequate supply of manure in agriculture. अब ये जो सोलार एनर्जी है ना, ये सबसे ज्यादा पॉपुलर कहाँ होती जा रही है, रूरल एरिया में, ठीक है। जो आपके गांव होते हैं ना, रिमोट एरिया, रूरल एरिया, वहां आपकी क्या हो रही है, देखने को मिलती जा रही है।
जिसके कारण आपका क्या हो रहा है, जो भी हाउस होल्ड के वर्क एंड ऑल होते थे, जो फायरवुड के ऊपर डिपेंड होते थे या डंग केक्स के ऊपर डिपेंड होते थे, वो क्या होने लगे, मिनिमाइज होने लगे। और साथ के साथ में अगर वो मिनिमाइज हो रहे हैं और हम सोलर एनर्जी का यूज कर रहे हैं, तो जिसके अंदर हमारे जो एनवायरनमेंट के अंदर हार्म हो रहा था वो भी क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हम एनवायरनमेंट को क्या कर रहे हैं, कंजर्व कर रहे हैं। और साथ के साथ में मैन्योर के लिए भी, जो एग्रीकल्चर के लिए मैन्योर यूज होता है उसके अंदर भी हमारा क्या हो रहा है, एडिक्वेट सप्लाई हो पा रहा है। ओके, जो हमारे सोलर एनर्जी की बात कर रही हूँ बेटा, वो कहाँ ज्यादा फेमस है, रूरल और रिमोट एरिया के अंदर। और उसी के कारण क्या हो रहा है, आपका जो भी हाउस होल्ड वर्क रहता था आपका, वो फायरवुड एंड आपका डंग केक्स के ऊपर डिपेंड रहता था। अब वो क्या होने लगा है, मिनिमाइज होने लगा है, जिसके कारण हम एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के अंदर भी क्या कर रहे हैं, हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, और इसका एडिक्वेट सप्लाई हो पा रहा है ऑफ मैन्योर का किसके अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर। ओके, नाउ अब हम बात करते हैं आपकी विंड पावर की, ठीक है। विंड पावर की हम बात करते हैं तो India has a great potential of wind power, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत हवा चलती है, ठीक है। तो इंडिया के पास क्या है, ग्रेट पोटेंशियल है विंड पावर का। Largest wind wind farm cluster is located in Tamil Nadu from the Nagercoil and Madurai. अब बेटा जो भी आपके विंड पावर्स एंड ऑल होते हैं ना, जो भी आपके विंड प्लांट जो लगाए जाते हैं, वो आपके ऐसी जगह लगाए जाते हैं जहां हवा बहुत चलती हो, ठीक है। तो इसमें बात करा जा रहा है आपका जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट विंड फार्म है वो कहाँ देखने को मिलता है आपका, तमिलनाडु में लोकेटेड है, नागरकोइल टू मदुराई, ठीक है, यहां से लेके यहां तक वो लोकेटेड है। इसके अलावा ये आपका आंध्र प्रदेश में, कर्नाटका में, गुजरात में, मतलब जहां हवा ज्यादा चलती है आपकी, केरला, महाराष्ट्र, लक्षद्वीप में भी आपके विंड फार्म देखने को मिलते हैं, ठीक है। नारकोल एंड जैसे Jaisalmer are well known for effective use of wind energy in the country. और इनमें से भी जो सबसे ज्यादा बेस्ट माने जाते हैं वो आपका नारकोल और जैसलमेर करके, ठीक है। ये आपका effective use of wind energy माना जाता है हमारी कंट्री के अंदर। ओके बच्चा, नाउ अब हम बात करेंगे बेटा बायोगैस की। बायोगैस की हम बात करते हैं तो ये कैसे बनती है आपकी, जो भी हमारे ट्रीज एंड ऑल होते हैं, शर्ब्स होते हैं, आपके फार्म का जो वेस्ट होता है, एनिमल और यो ह्यूमन का वेस्ट होता है, वो सब मिलके क्या करते हैं, उस वो सब जब हमारा होता है उससे हमारी क्या बनाई जाती है, बायोगैस बनाई जाती है, ठीक है। तो Shrubs, farm waste, animal and human waste are used to produce biogas. ठीक है, इससे हम क्या करते हैं, जो भी हमारा सारा वेस्ट है उससे हमारा प्रोड्यूस होता है बायोगैस, जो क्या करा जाता है, जो आपका रूरल एरिया है ना उसके अंदर डोमेस्टिक कंजर्वेशन में यूज होता है। जो भी डोमेस्टिक आपकी नीड एंड ऑल होती है ना उसके अंदर इसका यूज किया जाता है। Biogas plant using cattle dung are known as the gobar gas plant in rural area. ठीक है, जो बायोगे, बायोगैस प्लांट बनाया जाता है कैटल डंग से, जिसको हम क्या बोलते हैं आपका गोबर गैस प्लांट भी बोलते हैं हमारे रूरल इंडिया के अंदर। Biogas provide twin benefits to the farmer in the form of energy and the improve quality of manure. जो बायोगैस है ना इसके दो फायदे हैं बेटा, ठीक है। एक तो ये फॉर्म ऑफ एनर्जी के अंदर यूज की जाती है, साथ के साथ में जो भी आपकी मैन्योर होता है, जो आपका खाद होती है, उसकी क्वालिटी को भी क्या करती है, वो इम्प्रूव करती है। और जब आपकी खाद की मैन्योर की क्वालिटी बढ़ती है तो आपकी जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो बढ़ती है और आपकी खेती जो होती है वो आपकी अच्छी होती है। ठीक है, गॉट इट। नाउ अब हम बात करेंगे टाइडल एनर्जी की। तो ocean tide can be use to generate electricity. जो ओशियन टाइड्स आते हैं ना आपके, उसके थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि ये कहाँ हमारा मेन देखने को मिलता है, वो हमारा गल्फ ऑफ खंबत में देखने को मिलता है, गल्फ ऑफ कच्छ में देखने को मिलता है जो कि आपका गुजरात में है, वेस्टर्न कोस्ट पे, एंड आपका गैनेटिक डेल्टल जो है सुंदरवन, उस रीजन में भी देखने को मिलता है, वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है। जहां भी आपका कोस्टल एरिया है ना वहां आपके ये देखने को मिलते हैं बेटा, ठीक है। Provide ideal condition for the utilising tidal energy. ये वहां की जो कंडीशन है ना वो आइडल कंडीशन है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, टाइडल एनर्जी को यूटिलाइज कर सकते हैं। ओके, क्योंकि ये ऑब्वियसली बात है जो टाइड्स आएंगे, टाइड्स कहाँ होगा, टाइड्स कहाँ आएंगे, जहाँ कोस्टल एरिया होगा, जहाँ पानी होगा, इसलिए जो जितनी भी जगह है ना आपकी वो क्या है, एक तरह से कोस्टल एरिया है, यहाँ यहाँ आपको ये देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं बेटा जियोथर्मल एनर्जी की। The heat and electricity produce by using the heat from the interior of the earth is called the geothermal energy. इसके अंदर क्या होता है आपका, जो भी हमारे अर्थ का अंदर का इंटीरियर पार्ट जो होता है ना, वहां से हीट जो आपकी बोलना चाहिए हीट और इलेक्ट्रिसिटी क्या की जाती है आपकी, प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है। उसको हम बोलते हैं जियोथर्मल एनर्जी। आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, जियो मतलब अर्थ, थर्मल मतलब आपका हीट और एनर्जी मतलब एनर्जी, ठीक है। जो भी हीट और इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोड्यूस करते हैं using the heat from the interior of the earth, जो भी अर्थ के अंदर जो भी आपकी हीट एंड ऑल होती है उसके थ्रू, उसको हम क्या बोलते हैं, जियोथर्मल एनर्जी बोलते हैं। Ground water in high temperature area observe heat from the rock and becomes hot. जो भी ग्राउंड वाटर जो होता है आपका, उसका टेम्परेचर हाई होता है तो वो क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है आपकी हीट को और उसको क्या बना देता है आपका, हॉट बना देता है। It is so hot that when Sorry, it is so hot that when it rise to the earth surface it turn into steam. अब क्या होता है आपका ग्राउंड वाटर जो है वहां टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो रहा है, जो रॉक में से जितनी भी हीट निकल रही है वो उसको एब्जॉर्ब कर रहा है और पानी आपका धीरे धीरे गरम गरम करते करते बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है, वो पानी इतना गर्म हो जाता है जिसमें से क्या होने लगती है, स्टीम के अंदर वो कन्वर्ट हो जाता है, टर्न हो जाता है। और जो ये स्टीम होती है हम उसको क्या करते हैं, इस, uh, this steam is use to drive turbines. हम इसको टर्बाइंस को ड्राइव करने के लिए यूज करते हैं एंड then इसी से हम क्या करते हैं बेटा, जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। समझ में आया आपको? जियोथर्मल हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी जो भी आपकी अर्थ के इंटीरियर के अंदर हीट होती है उससे प्रोड्यूस की जाती है। ग्राउंड वाटर का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज्यादा हाई होता है और रॉक के अंदर जितनी भी आपकी गर्मी होती है वो पानी के अंदर, पानी उसको एब्जॉर्ब करता रहता है और धीरे धीरे पानी गर्म हो जाता है और पानी इतना गर्म हो जाता है कि उसमें से स्टीम निकलने लगती है और उसी के थ्रू हम क्या करते हैं, आपकी जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। Got it? Now two experimental project have been set up in India to utilize thermo sorry geothermal energy. दो प्रोजेक्ट हैं आपके इंडिया के अंदर, कौन कौन से हैं आपके? पहला जो है वो है आपका हिमाचल प्रदेश के अंदर पार्वती वैली, जो आपकी मणिकरण के पास में है, ठीक है। पहला कौन सा है? पार्वती वैली, जो कहाँ है? मणिकरण के पास में, हिमाचल प्रदेश के अंदर, ओके। दूसरा जो है वो लद्दाख के अंदर है, पोगा वैली करके, ठीक है। ये दो आपकी वैली है जो कि जियोथर्मल एनर्जी का जो भी प्रोजेक्ट है वो यहाँ क्या किया गया है आपका, सेटअप किया गया है। नाउ अब हमने ये तो देख लिया करके कि आपका है ना, मतलब minerals क्या होते हैं, minerals कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं आपके, इसके अलावा कैसे हम उन्हें कंजर्व कर सकते हैं, क्यों हमें कंजर्व करना चाहिए, साथ के साथ में हम रिसोर्स को भी कंजर्व करने का, करने के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें भी कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम कंजर्वेशन मतलब कि कंजर्वेशन, बस थोड़ा सा जो तरीका है वो बदल जाता है। आपने आपका चैप्टर नंबर वन geography में पढ़ा होगा रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, आपको वो याद है, आप वो भी लिख सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर भी हमने रिसोर्सेज के कंजर्वेशन के बारे में देखा था, यहाँ भी बस थोड़े बहुत वर्ड्स का फर्क हो जाता है, अदरवाइज मीनिंग वही होता है, ठीक है। तो energy is a basic requirement for economic development. Energy क्या है? एक तरह से बेसिक रिक्वायरमेंट है, किस चीज के लिए? इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। There is an urgent need to develop a sustainable path of the energy development. इसलिए यहाँ बोला जा रहा है क्योंकि ये बेसिक रिक्वायरमेंट है आपके इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, इसलिए इसकी अर्जेंट नीड है क्या करने के लिए, जो भी आपका सस्टेनेबल पाथ है एनर्जी डेवलपमेंट करने के लिए उसको डेवलप करने के लिए, ठीक है। जो भी सस्टेनेबल पाथ है उसको हम और कैसे डेवलप कर सकते हैं उसके लिए।
उसके आपके क्या बोले जा रहे हैं, दो वेज बोले जा रहा है, ठीक है। फर्स्ट क्या बोला जा रहा है, आपको प्रमोशन करना चाहिए एनर्जी कंजर्वेशन का, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको प्रमोशन करना चाहिए एनर्जी कंजर्वेशन का। सेकंड आपको इंक्रीज करना चाहिए जो भी आपके रिन्यूएबल रिसोर्सेज है ना उनको, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज को हमें कम यूज करना चाहिए, जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है उनका हमें ज्यादा यूज करना चाहिए। ओके बच्चा, अब बोला जा रहा है some steps in this direction are. अब हमने वो तो देख लिया कि दो तरीके हैं कैसे, बट उसके लिए हम क्या स्टेप उठाएंगे। तो सबसे पहले बोला जा रहा है using public transport system instead of individual vehicle. जो क्या करा जा रहा है, लोगों के पास खुद के इंडिविजुअल व्हीकल्स होती है, इंडिविजुअल इंडिविजुअल छोड़ो, आजकल तो क्या होता है आपका हर एक घर में भी सबके पास इंडिविजुअल होता है, है ना। मतलब अगर चार जने हैं तो चारों के पास गाड़ियां होंगी। तो सोचो कि जब इतनी सारी गाड़ियां होंगी तो उसमें फ्यूल भी लगता है, फ्यूल लगता है तो ऑब्वियसली बात है हमारा जो रिसोर्सेज है वो खत्म ही तो हो रहा है हमारा। और आजकल का तो ऐसा होता है जरा सी दूर जाना नहीं होता है, पांच मिनट के रास्ते में लोग बिना गाड़ी के तो चलते ही नहीं है, पैदल जाना पसंद ही नहीं करते हैं। तो सबसे पहले क्या बोला जा रहा है आपका, जो भी इंडिविजुअल व्हीकल का यूज होता है उसके कंपैरिजन में हमें क्या करना चाहिए, public transportation, public transport system का यूज करना चाहिए। ओके, जिसके कारण बहुत सारा फ्यूल बचेगा हमारा। Switching off electricity when not in use. अगर आपको लग रहा है आपके यहाँ चार पांच कमरे हैं, आप मान के चलो आप एक कमरे में हो, बाकी के तीन कमरे में कोई नहीं है, तो आपको वहां की लाइट को क्या कर देना चाहिए, स्विच ऑफ कर देना चाहिए, ठीक है। यूजिंग पावर सेविंग डिवाइसेस, और हमें ऐसे डिवाइस यूज करने चाहिए जो कैसे हो आपके पावर शेयरिंग ओ सॉरी सेविंग हो। Using non conventional resources of energy, और हमें कैसे एनर्जी रिसोर्सेज का यूज करना चाहिए, नॉन कन्वेंशनल। सो बेटा ये था आपका चैप्टर जिसके अंदर मैंने आपको अच्छे से हर एक चीज को कवर कर दिया है कि minerals क्या होते हैं आपके, minerals के टाइप्स हमने देख लिए, कैसे कंजर्व किया जाता है, क्यों कंजर्व करना चाहिए, एनर्जी रिसोर्सेज क्या होती है, उसके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स थे, हमने वो भी देख लिया, और उसको भी हम कैसे कंजर्व कर सकते हैं वो दो वे देख लिए, और उसके लिए हम क्या स्टेप उठाना चाहिए हमने वो हमने देख लिया। यहाँ आपका One-Shotvideo बेटा कंप्लीट होता है। इसके बाद मैं आपके लिए नेक्स्ट चैप्टर लेके आऊंगी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। सबसे पहले हम आपके One-Shotvideo कंप्लीट करवाएंगे एंड then फिर हम आपका क्या स्टार्ट करेंगे, आपके क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करेंगे। So bye bye, take care. एक बार आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, इसके आपके खुद के Notes बना लीजिएगा, या फिर आप है ना इसको बोलना चाहिए एक तरह से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बेटा, और लिख के जरूर देखिएगा, because मैंने जो देखा है करके अभी जो 10th class में बच्चे हैं, नाइन टेंथ में दो साल से स्कूल नहीं गए हैं, तो उनके स्पेलिंग में बहुत मिस्टेक हो रही है और आपको अब ऑब्जेक्टिव नहीं है, रिटर्न पेपर है आपका, है ना, सब्जेक्टिव है। तो एक तो आप अपनी स्पीड को सुधारिएगा, साथ के साथ में आप स्पेलिंग का ध्यान रखिएगा, ओके। और इसके अंदर तो बहुत सारे आपके ऐसे वर्ड्स हैं तो आपको अच्छी तरीके से याद होना चाहिए। सो ऑल दी बेस्ट, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। अभी बहुत सारा टाइम है, अगर आपका फर्स्ट टर्म का रिजल्ट थोड़ा बहुत बिगड़ा भी होगा तो अभी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आप इजीली क्या कर सकते हो, आपका बेटा कवर कर सकते हो सेकंड टर्म के अंदर, बिकॉज टेंथ का रिजल्ट जो होता है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लाइफ लॉन्ग आपका टेंथ ट्वेल्थ हो गया, ग्रेजुएशन हो गया, इनके रिजल्ट आपके हमेशा काम आते हैं, किसी भी फील्ड में जाओगे आपको हमेशा काम आएंगे। Okay, so good luck, bye bye, take care. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। और जाने से पहले बस मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, प्रेस कीजिएगा बेल आइकन को, एंड देन उसके बाद जब आप मेरा वीडियो देखते हैं, आपको लगता है मेरा वीडियो आपके लिए यूजफुल था, तो आपको क्या करना है, मेरे वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है। इसके अलावा आपको लगता है आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपके जो भी डाउट्स होंगे वो मैं आपके क्लियर कर दूंगी। So bye bye, take care.